नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और आपके साथ मैं हूं गणेश। चंपावत जिले से नाबालिग को बहला फुसलाकर दुष्कर्म करने की खबर सामने आई है। पुलिस ने आरोपी ट्रक चालक को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें, कोतवाली क्षेत्र के एक व्यक्ति ने पुलिस को तहरीर देकर बताया कि उसकी नाबालिग बेटी सुबह चार बजे घर से बिना बताए कहीं चली गई थी। काफी देर तक नाबालिग के घर न आने पर परिजनों ने उसकी तलाश शुरू की, लेकिन कुछ पता नहीं चल सका। देर शाम जब नाबालिग वापस आई तो उसने बताया कि एक ट्रक चालक ने उसको बहला फुसलाकर उसके साथ शारीरिक संबंध बनाए। दुष्कर्म की बात सुनकर परिजनों के पैरों तले जमीन खिसक गई, जिसके बाद आनन फानन में परिजनों ने पुलिस को तहरीर दी। बता दें, परिजनों की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर आरोपी की तलाश के लिए चेकिंग अभियान चलाया। साथ ही सीसीटीवी कैमरे और सर्विलांस की भी मदद ली गई। बता दें, पुलिस ने दुष्कर्म के आरोपी को चंपावत टनकपुर मार्ग पर धौन क्षेत्र से गिरफ्तार कर लिया। उधम सिंह नगर जिले के जसपुर के कलियालवाल में शनिवार को दिन दहाड़े दो अज्ञात हमलावरों ने एक किसान की गोली मारकर हत्या कर दी। घटना के बाद इलाके में दहशत का माहौल है। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। जानकारी के मुताबिक जसपुर के ग्राम कलियालवाला निवासी मंजीत सिंह का हाईवे पर रेस्टोरेंट का काम चल रहा है। वो अपने गांव से दोपहर मिट्टी भरान का काम देखने के लिए हाईवे स्थित अपनी जमीन पर पहुंचा। तभी वहां पहले से घात लगाकर बैठे दो हमलावरों ने मंजीत को गोली मार दी, जिससे वो लहूलुहान होकर जमीन पर गिर पड़ा। बता दें, आनन फानन में स्थानीय लोग उसे अस्पताल लेकर गए, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। उत्तराखंड एसडीआरएफ और भारतीय सेना की टीम ने चमोली जिले के चौखंबा पर्वत से लापता दो विदेशी महिला ट्रैकर्स को सकुशल रेस्क्यू कर लिया है। रेस्क्यू टीम द्वारा चॉपर के जरिए ट्रैक पर रैकी करते हुए दोनों ट्रैकर्स को ढूंढकर चॉपर की सहायता से एयरलिफ्ट कर जोशीमठ हेलीपैड पर पहुंचाया गया। आपको बता दें, चमोली जिले के माउंट चौखंबा पर ट्रैकिंग के दौरान दो विदेशी ट्रैकर्स के लापता होने पर एसडीआरएफ द्वारा व्यापक सर्च अभियान चलाया गया था। प्रारंभिक चरण में 5 अक्टूबर को हेलीकॉप्टर की सहायता से हवाई सर्चिंग की गई, लेकिन दुर्गम इलाके की चुनौतियों के कारण एसडीआरएफ के चार जवानों की टीम को एडवांस बेस कैंप पर हेलीकॉप्टर से उतारा गया था। बता दें, एसडीआरएफ रेस्क्यू टीम के पैरेलल सर्च अभियान में जुटी भारतीय सेना की रेस्क्यू टीम ने चॉपर के जरिए ट्रैक पर रेकी करते हुए दोनों ट्रैकर्स को ढूंढकर चॉपर की सहायता से एयरलिफ्ट कर जोशीमठ हेलीपैड पर पहुंचाया। दोनों ट्रैकर सकुशल और सुरक्षित हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए JJN News. धन्यवाद।